इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे 15 जुलाई से रेलवे एक नई ट्रेन का संचालन शुरू करेगी और यह नई ट्रेन Kolkata से Guwahati के बीच चलेगी, जो कि कई रेलवे स्टेशन होकर इस ट्रेन का संचालन किया जाएगा। ऐसे में इस वीडियो को शुरू करते हैं और साथ ही आने वाले नई ट्रेनों के लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल को नहीं किए सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल भारतीय रेलवे की ओर से Guwahati से Kolkata और Kolkata से Guwahati के बीच एक नई स्पेशल ट्रेन का संचालन शुरू होने जा रहा है और यह ट्रेन Guwahati से zero two five one eight के साथ Kolkata के लिए चलेगी। वहीं Kolkata से Guwahati के लिए यह train zero two five one seven के साथ चलाई जाएगी। प्रत्येक शनिवार को यह ट्रेन 15 जुलाई से Kolkata से Guwahati के लिए चलेगी और कुल 16 ट्रिप दोनों ही दिशाओं में चलाई जाएगी। वहीं दूसरी दिशा में Kolkata से Guwahati के लिए यह ट्रेन प्रत्येक गुरुवार को 13 जुलाई से लेकर 26 अगस्त तक चलाई जाएगी, जो कि यह एक साप्ताहिक स्पेशल ट्रेन होगी। तो ऐसे में इस ट्रेन का संचालन सप्ताह में केवल एक दिन देखने को मिलेगा। आइए बात करते हैं ट्रेन के टाइमिंग के बारे में। Kolkata रेलवे स्टेशन से यह ट्रेन नौ बजकर चालीस मिनट पर रात में खुलेगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन बंदेल जंक्शन होते हुए चलेगी। यह ट्रेन कटवा रेलवे स्टेशन बारह बजकर छब्बीस मिनट पर रात में उसी दिन पहुंचेगी और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन अजीमगंज एक बजकर छियालीस मिनट पर सुबह में, उसके बाद यह ट्रेन मालदा टाउन चार बजे सुबह में पहुंचेगी, जहां पर कि मालदा टाउन रेलवे स्टेशन पर इस ट्रेन का 10 मिनट का स्टॉपेज रहने वाला है। और यहां से खुलने के बाद यह ट्रेन Kishanganj छः बजकर पाँच मिनट पर और New Jalpaiguri आठ बजे सुबह में आएगी। New Jalpaiguri से खुलने के बाद यह train new Cooch Behar, new Alipurduar, Goalpara town होते हुए Guwahati यह ट्रेन 1003 किलोमीटर का सफर तय करके चार बजकर पंद्रह मिनट पर शाम में पहुंचेगी। ऐसे में इस ट्रेन से यात्रा करने वाले यात्रियों के लिए बड़ी अपडेट है। Guwahati से Kolkata और Kolkata से Guwahati के बीच दोनों ही दिशाओं में इस ट्रेन का संचालन 15 जुलाई से शुरू होने जा रहा है। आने वाले नई ट्रेनों के अपडेट के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।